Hindi Bible message prayer centre में आपका स्वागत है। रोजाना हजारों लोग हमारे साथ सुबह शाम की प्रार्थना में शामिल होते हैं तथा बहुत लोग हमारे प्रेयर टावर के माध्यम से रोजाना प्रार्थना करवाते हैं। लगातार प्रार्थना में शामिल होने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।
जय मसीह की आप सब लोगों को। कैसे हैं आप सब लोग? आशा करते हैं कि आप लोग बहुत खुश होंगे, आनंदित होंगे। और कल रात की प्रार्थना में बहुत सारे लोगों ने बहुत सी आशीषों को पाया, क्योंकि कल रात मैंने आपको सिखाया था कि आप एक आशीषित व्यक्ति हैं। और आज हम उसी सीरीज में आगे चलेंगे, part-2 हम लोग देखेंगे कि आप एक आशीषित व्यक्ति हैं। चाहे परिस्थितियां कैसी भी हों, चाहे आप कहीं भी हों, लेकिन आप एक आशीषित व्यक्ति हैं। और आज मैं आपसे कहूंगा कि यदि आप एक आशीषित व्यक्ति हैं तो कोई भी जादू टोना, कोई भी श्राप, कोई भी जहर, कोई भी बीमारी आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकती। क्यों? क्योंकि आप एक आशीषित व्यक्ति हैं। क्योंकि परमेश्वर ने आपको चुना है कि वो आपको आशीष दे। आप पर एक तरीके से देखा जाए मोहर लगी है कि आप एक आशीषित व्यक्ति हैं। इसलिए कोई भी जादू टोना, कोई भी तंत्र मंत्र, कोई भी श्राप, कोई भी बीमारी का असर, कोई भी जहर का असर आप पर लागू नहीं होगा। क्यों मैं ये सब कह रहा हूं? क्योंकि बाइबल में हम लोग पढ़ते हैं, गिनती किताब 22, 23, 24 अध्याय यदि आप पढ़ेंगे तो वहां पर आपको यह बात देखने को मिलेगी कि बालाक ने बिलाम से कहा कि तू चलकर इजराइलियों को श्राप दे, क्योंकि वो हम पर लड़ने के लिए आ रहे हैं, हमारे नजदीक आ रहे हैं, इसलिए तू उन्हें श्राप दे कि वे वहीं नष्ट हो जाएं। और बिलाम निकला उन्हें श्राप देने के लिए। बाइबल कहती है कि जब वो उन्हें श्राप देने लगा तो उसके मुंह से श्राप नहीं निकला, बल्कि उसके मुंह से आशीषों के वचन निकलने लगे। एक वचन हम लोग पढ़ेंगे, 24 अध्याय और एक पद लिखा है, यह देखकर कि यहोवा इज़राइल को आशीष ही दिलाना चाहता है, बिलाम पहले के समान शकुन देखने को न गया, परंतु अपना मुंह जंगल की ओर कर लिया। क्या कहा? यह देखकर कि यहोवा इज़राइल को आशीष ही दिलाना चाहता है। परमेश्वर उन इज़राइलियों को केवल और केवल आशीष दिलाना चाहता, केवल और केवल आशीष देना चाहता। वे आशीष के वारिस हो चुके हैं, उन पे आशीषों की मोहर लग चुकी है। अब चाहे बिलाम हो चाहे कोई और हो, कोई भी उन्हें श्राप नहीं दे सकता। और यदि दे भी दे, कितने भी श्राप दे ले, वो उन इज़राइलियों पर काम नहीं करेगा। क्यों काम नहीं करेगा? क्योंकि उन्हें परमेश्वर ने चुना है, परमेश्वर ने उन्हें बुलाया है और उन पर यह आशीष की मोहर लगी हुई है कि वे आशीष के वारिस हैं। परमेश्वर उन्हें आशीष दे चुका है।
परमेश्वर उन्हें आशीष दे चुका है, परमेश्वर ने उन्हें आशीषों का वारिस बना दिया है। अब कोई भी उन्हें कितना भी श्राप दे ले वो उन पर असर नहीं करेगा, कितना भी जादू टोना कर ले उन पर असर नहीं करेगा, कितना भी कुछ भी क्यों ना कर ले उन पर असर नहीं करेगा। कारण क्या है? क्योंकि वे आशीष के वारिस हो चुके हैं। हम लोग पौलुस के जीवन में भी देखते हैं, प्रेरितों की किताब उसके 28 अध्याय में क्या देखते हैं कि जब एक बार पौलुस लकड़ियों का गट्ठा उठा रहा होता है तो वहां जंगल में एक बहुत जहरीला सांप, आ, पौलुस को काट देता है। तो वहां के जो लोग थे, लोकल लोग थे, वो देखकर बड़े हैरान होते हैं और सोचते हैं कि ये मनुष्य पक्का हत्यारा था, इसलिए सांप ने इसे काट लिया, अब ये कुछ देर बाद मर जाएगा, अपने आप गिर जाएगा जमीन पर और ये मर जाएगा, क्योंकि वो सांप बहुत जहरीला था। लेकिन बाइबल कहती है पौलुस अपने कामों को करता गया और उस पर कोई भी असर नहीं हुआ। जब उन लोगों ने इस बात को देखा कितने जहरीले सांप ने इस व्यक्ति को काटा लेकिन इस पर कोई भी असर नहीं हुआ, तो वे बड़े हैरान हुए और कहने लगे सचमुच ये तो कोई देवता है, ये तो कोई देवता है, ये मनुष्य नहीं हो सकता, ये साधारण मनुष्य नहीं हो सकता है, क्योंकि इतना जहरीला सांप यदि किसी को भी काट ले तो उसकी उसी समय मृत्यु हो जाती है। दोस्तों ये कैसे हुआ? क्योंकि पौलुस एक आशीषित व्यक्ति है, पौलुस पर आशीष की मोहर लग चुकी है, क्योंकि पौलुस को परमेश्वर आशीष दे चुका है। अब उस पर कोई जहर काम नहीं कर सकता, अब उस पर कोई जादू टोना काम नहीं कर सकता, अब उस पर कोई श्राप काम नहीं कर सकता, क्योंकि परमेश्वर उसका प्रोटेक्टर है, परमेश्वर उसको बचाने वाला है, परमेश्वर इजराइलियों को बचाने वाला है, उस श्राप से बचाने वाला है। आप एक आशीषित व्यक्ति हैं, आपको परमेश्वर आशीष दे चुका है। आशीष का मतलब ये नहीं कि पैसा, धन, दौलत, मकान, कार, ये आशीष नहीं है, ये तो संसार की चीजें हैं। लेकिन आशीष जिसे परमेश्वर ने आपको दिया है, बाइबल कहती है हर प्रकार की आत्मिक आशीषें परमेश्वर ने आपको दे दी, आपने उन आशीषों को पा लिया है, परमेश्वर ने आपको आशीष का वारिस बना दिया है, वो आपको आशीष दे चुका है। ये तो बाद की बातें हैं, ये तो इस संसार की बातें हैं, ये तो बाद की बातें हैं। यदि आप प्रभु के पीछे चलोगे तो ये सब आपको मिलेंगी, लेकिन आप एक स्पेशल आशीष आपको मिली है और परमेश्वर आपको प्रोटेक्ट करेगा उन श्रापों से, उस जादू टोने से, उस जहर से, हर एक बात से परमेश्वर आपको प्रोटेक्ट करेगा। मेरे कहने का मतलब ये नहीं कि कोई प्रैक्टिकल कर ले और जहर पी ले और देखे कि मुझ पर असर होता है कि नहीं, <laughs> ऐसा बिल्कुल भी आप न करें, क्योंकि बाइबल कहती है अपने परमेश्वर की परीक्षा न करना।
कई बार जीवन में ऐसी परिस्थिति हो सकता है जैसे पौलुस के जीवन में आ गई थी, ऐसी आ जाए, परमेश्वर अपने बच्चे को, अपने जन को प्रोटेक्ट करेगा, आपको भी प्रोटेक्ट करेगा। तो आज अपने मन में इस, इस बात को ग्रहण करें कि आप एक आशीषित व्यक्ति हैं। चाहे आज परिस्थितियाँ विपरीत हैं, लेकिन आप एक आशीषित व्यक्ति हैं। इस बात को अपने दिमाग में, अपने अंदर डाल दें। तब व्यक्ति आशीषित नहीं होता जब उसके पास बहुत ज्यादा धन दौलत है। नहीं, उस धन दौलत होने के बावजूद भी वो मेंटली परेशान हो सकता है, वो डिप्रेस हो सकता है, वो अशांत हो सकता है। आपको परमेश्वर ने अपनी शांति से भरा है, आपको परमेश्वर ने अपनी आशीष दी है, आपको परमेश्वर ने आशीष की संतान होने के लिए बुलाया, आपको परमेश्वर ने आशीष का वारिस होने के लिए बुलाया, आप पर परमेश्वर ने आशीष की छाप लगा दी है, वो आपको आशीष दे चुका है। क्या आप उसके साथ में राज्य करेंगे, आप उसके नागरिक होंगे, आप उसके साथ में रहेंगे। ये बहुत बड़ी आशीष है और प्रभु यीशु मसीह ने यह आशीष आपको दे दी है। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे, आमीन। दोस्तों, यदि आप बाइबल पढ़ना सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को जरूर देखें और रोज सुबह शाम हमारी इस राफा प्रेयर को भी जरूर सुनें। इस प्रेयर के द्वारा आप बहुत आशीषों को पाएँगे और रोज हमारे साथ में प्रार्थनाओं में शामिल हों सुबह और शाम। निश्चय प्रभु आपको आशीष देंगे और आप आत्मिक रूप से और विश्वास में दिन प्रतिदिन मजबूत होते चले जाएँगे। इसके बाद हम एक गवाही को सुनेंगे, उसके बाद हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे। आप हमारे साथ में इस पूरी प्रार्थना में बने रहें।
जय मसीह की। मेरा नाम भीमा कुमार है, मैं छत्तीसगढ़ कोरबा से बोल रही हूँ। मैं अपने जीवन की बहुत बड़ी गवाही देना चाहती हूँ। बीते कुछ महीनों में हम लोग बहुत बड़े कर्जे में पड़ गए हैं। मेरा पति गवर्नमेंट जॉब करता है, फॉरेस्ट ऑफिसर है, लेकिन कुछ सालों से मेरा पति गलत संगति में था। मेरा पति हमें सट्टा खेलता था, जिस कारण से हमारे जीवन में कर्जा आया। मेरा पति लोन ले चुका है, अपने हर एक दोस्त से उधार ले चुका है, जिस कारण से हम लोग बहुत ही ज़्यादा कमी घटी में चल रहे थे। लेकिन ये बात मुझे नहीं पता था कि मेरा पति जुआ खेलता है। जब मेरे पति कर्जे में पड़े और परेशान परेशान हुए, तब मैंने ये बात मुझे बताया कि मैं जुआ खेलता हूँ। और इस बीच इस बीच में हम पति पत्नी बहुत ही ज़्यादा परेशान थे। आप लोगों का प्रार्थना लगभग एक डेढ़ साल से सुन रही हूँ और इस बीच में मेरा विश्वास प्रभु में बढ़ा और आपने मैं एक महीने में एक दिन कर्जों के बारे में बताया और आपने एक वचन दिया व्यवस्था अट्ठाईस का बारह। आपने कहा इस वचन पर मनन करो आ, और मैंने उसी दिन से इस वचन पर मनन मनन करना शुरू किया। मैं मैं दिन रात इस वचन पर मनन करती थी और परमेश्वर का वचन कहता है जिस भी बात की हम घोषणा करेंगे हमारे जीवन में स्थापित किया जाएगा। और सच में परमेश्वर ने इस वचन को आज मेरे जीवन में स्थापित कर दिया है। मेरे पति के जॉब के क्षेत्र में प्रभु ने उन्हें इतनी बड़ी आशीष दी है, प्रभु ने उन्हें बहुत बड़ा काम दिया है और आज हम आधे कर्जे से आज़ाद हो चुके हैं और बाकी जो कर्जा बचा हुआ है उसके लिए प्रभु ने हमारे लिए पहले से प्रबंध कर दिया है। उसके लिए मैं प्रभु का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। साथ ही अमृता सिस्टर पी के ब्रदर का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। आप लोग आप लोगों के द्वारा प्रभु ने इस वचन इस वचन को मेरे जीवन में दिया और उस वचन ने मेरे जीवन को बदल दिया है। इसके लिए प्रभु का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। जय मसीह की।
आप सबको जय मसीह की।
आइए मेरे साथ मिलकर आप प्रार्थना करें। आपका जो विषय है, आपके जो हालात हैं, आप क्या सफर कर रहे हैं, आपकी लाइफ में क्या हो रहा है, और जिन बातों को लेकर आप परेशान हैं, मेरे साथ मिलकर प्रार्थना करें। प्रभु यीशु मसीह आपकी प्रार्थनाओं को सुनकर उसका उत्तर देंगे और आपको छुटकारा देंगे। आइए मिलकर हम प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं स्वर्ग में विराजमान अति पवित्र महान सामर्थ्य पिता। आप पवित्र, पवित्र और पवित्र परमेश्वर हैं प्रभु जी। आपका धन्यवाद करते हैं पिता कि आप हमारी प्रार्थनाओं को सुनकर उसका उत्तर हमेशा देते हैं मेरे प्रभु। हम आपका आदर करते हैं पिता। हम अपने हाथों को तेरी ओर उठाकर प्रभु तेरा धन्यवाद करते हैं। तेरा नाम को महान कहते हैं प्रभु, क्योंकि तू महान पवित्र परमेश्वर है प्रभु जी। प्यारे प्रभु, तूने ये सुंदर सी सुबह हम सबके जीवन में जोड़ी प्रभु कि हम तेरे सम्मुख आकर तुझसे प्रार्थना करें, तेरे सम्मुख आकर प्रभु अपनी विनतियों को तेरे सम्मुख रखें, प्रभु तुझसे बातचीत करें। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता कि तू बातचीत करने वाला परमेश्वर है प्रभु। तूने हमें आशीषित किया है प्रभु, तूने प्रभु हमें चुना है प्रभु यीशु, और प्रभु तूने अपने स्वर्ग का नागरिक हमें बनाया प्रभु। हम तेरा धन्यवाद करते हैं प्रभु। जहां आप रहेंगे तूने कहा कि तुम भी मेरे साथ रहोगे। मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु कि आप हमें अपने साथ रखेंगे परमेश्वर। मैं आपका धन्यवाद करती हूँ प्रभु। धन्यवाद करते हैं आपके सहायक के लिए, उस पवित्र आत्मा के लिए जो तूने हमारे जीवनों में दिया है परमेश्वर। मैं धन्यवाद करती हूँ प्यारे परमेश्वर प्रभु। सच में मेरे खुदावंद आप हमें बढ़ाएं, आशीष दें, सफल करें प्रभु, ताकि हम आपके राज्य को बढ़ा सके। हम में से प्रत्येक जन जो प्रार्थना में शामिल है प्रभु, हर एक जन प्रभु आपके राज्य को बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया जाए प्रभु जी। कोई भी नेगेटिव बातें प्रभु आपके लोगों के अंदर अभी हैं, वो डिस्टर्ब हो रहे हैं पिता, या फिर उनके मन डाइवर्ट हो रहे हैं, कोई भी बात प्रभु जो उन्हें व्याकुल कर रही है प्रभु, इसी वक्त उन बातों के ऊपर अधिकार लेते और कहते यीशु मसीह नासरी के नाम से इन भाई बहनों के जीवन को छोड़कर जाओ यीशु के नाम से। यीशु के नाम से हम हर प्रकार की नेगेटिविटी को कमांड करते हैं, get out in the name of Jesus Christ. Thank you Father. धन्यवाद पिता। प्यारे प्रभु, आपका आत्मा हमारे साथ में, और मैं धन्यवाद करती हूँ कि आप अपने वचन के द्वारा बातचीत करते हैं प्रभु। जिस प्रकार हमने सीखा परमेश्वर कि तूने हमें आशीषित किया है प्रभु, हम आशीषित हैं मेरे पिता। मैं प्रार्थना करती हूँ यदि आज प्रभु ये भाई बहन प्रभु इस प्रकार का विचार अपने लिए रखते हैं, ऐसा नेगेटिव थॉट इनके अंदर है कि ये आशीषित नहीं है, इनके पास धन दौलत गाड़ी और भी बहुत सारी वस्तुएं जो इस संसार में उन्हें चाहिए उनके पास नहीं है, इसलिए वो आशीषित नहीं है। परंतु पिता परमेश्वर, मैं प्रार्थना करती हूँ कि आपने कहा है कि मैंने तुम्हें स्वर्गीय स्थानों में सब प्रकार की आत्मिक आशीष दे दी है। प्रभु यीशु, मैं प्रार्थना करती हूँ कि तेरे इस वचन को ये अपने जीवन में रिसीव कर सके, क्योंकि तूने ब्लेसिंग्स दे दी हैं प्रभु, तेरे लोग रिसीव कर सके पिता। ये प्रभु इस पृथ्वी पर प्रभु आशीषित होने पाए पिता परमेश्वर। हर एक वस्तु प्रभु तेरे लोगों के पास पाई जाए प्रभु जी। और जो कुछ भी इनके पास आज कमी घटी है प्रभु, प्रभु तेरा वचन कहता है कि यहोवा मेरा चरवाहा है और मुझे कोई घटी ना होगी। हाँ प्रभु, जब आप इनके चरवाहे हैं तो प्रभु आपके लोगों को किसी भी भली वस्तु की घटी कमी नहीं होगी, आपका वचन कहता है परमेश्वर पिता। प्रभु यदि आज ये कर्जे में है, यदि अपने बच्चों की जरूरतों को पूरा नहीं कर पा रहे हैं, यदि इनकी खुद की जरूरतें पूरी नहीं हो पा रही हैं, तो आपसे दुआ है प्रभु अपने आकाश रूपी उत्तम भंडार से आप इन भाई बहनों की, इनके बच्चों की, इनके परिवार की सारी जरूरतों को पूरा करें। जो भी जिम्मेदारियां प्रभु इनको आपने सौंपी है, उस जिम्मेदारियों को ये बखूबी निभा सकें, क्योंकि तूने अपने लोगों को आशीषित किया है परमेश्वर पिता। प्रभु यदि आज कोई भी लोग इन्हें कोसते हैं, इन्हें श्राप देते हैं, इनकी हानि के लिए योजना बनाते हैं प्रभु, जिस प्रकार प्रभु हमने वचन सुना प्रभु कि आपने अपने लोगों को आशीष दी और बिलाम जब उन्हें श्राप देने गया तो उसके मुंह से आशीष निकली। प्रभु यदि आज कोई भी इन्हें कोस रहा है प्रभु, परंतु आपने पहले से ही अपने लोगों को आशीषित ठहराया प्रभु। कोई भी श्राप, कोई भी जादू टोना, कोई भी ऐसा गलत बात प्रभु इनके जीवन में काम नहीं करने पाएगी, क्योंकि तेरा वचन इस बात को कहता है परमेश्वर पिता। Thank you father Lord. मैं प्रार्थना करती हूँ पिता, यदि आज प्रभु इनके प्रभु फैमिली में प्रॉब्लम्स है पिता, यीशु मसीह इनके परिवार को एक आशीषित परिवार बनाए प्रभु। प्रभु जो लड़ाई झगड़े, मारपीट, कलेश, कम्युनिकेशन गैप, हर प्रकार का डिस्टर्बेंस, तो इसी वक्त प्रभु वो बातें जो परिवार का माहौल खराब कर रही हैं, इसी वक्त हम उन्हें कैंसिल करते हैं। आपकी शांति, आपकी आशीषें, आपकी बरकतें, मेल मिलाप, प्रेम प्रभु इनकी फैमिली में आए प्रभु, ताकि ये भाई बहन जिस प्रकार ये आशीषित है, इनका परिवार, इनकी फैमिली आशीषित हो पिता। प्रभु इनके बच्चों को तेरे नाम से आशीषित करते पिता। इसमें बहुत से बच्चे प्रभु जो पढ़ने में कमजोर हैं, बहुत सी बातों में कमजोर हैं, उन्हें आपकी उपस्थिति में रखते और कहते वो बच्चे यीशु के नाम से बुद्धिमान होने पाए पिता, क्योंकि बुद्धि आपकी ओर से आपके लोगों को मिलती है। आपकी बुद्धि को उनके लिए मांगते हैं, आप बुद्धि दें मेरे परमेश्वर पिता, क्योंकि प्रभु तूने उन्हें आशीषित किया है प्यारे प्रभु यीशु मसीह। धन्यवाद करते प्यारे प्रभु, विनती करते हैं प्रभु इस समय जितने भी लोग बीमार हैं, आप यदि बीमार हैं, दर्द है, तकलीफ है, कोई भी बीमारी है, वहां पर अपने हाथों को रखें, अपने सिर पर हाथ रखें। यदि परिवार में कोई जन बीमार है तो उसके सिर पर हाथ रखें। प्यारे प्रभु यीशु मसीह, मैं अपने हाथों को बढ़ाती हूँ पिता, तूने कहा तुम बीमारों पर हाथ रखकर प्रार्थना करोगे तो वह चंगे हो जाएंगे। यीशु मसीह नासरी के नाम से इसी वक्त वो सारी बीमारियां, दर्द, तकलीफ, घाव, चोट, इन्फेक्शन, एलर्जी, ट्यूमर, पीढ़ियों से चलने वाली बीमारियां प्रभु, बॉडी में, अ, प्रभु कोई भी डिसऑर्डर है प्रभु, या फिर कोई भी कैंसर है, पैरालाइज है, ट्यूमर है, शुगर, बीपी, थायराइड की बीमारी, टीबी, एड्स की बीमारी, ऑटिज्म की बीमारी, यीशु के नाम से इसी वक्त इनके शरीर को छोड़कर जाओ, हम आज्ञा देते हैं प्रभु। इनके शरीर के सारे अंदरूनी अंग प्रॉपर काम करे यीशु के नाम से। प्रभु इनका हार्ट, इनकी किडनी, लिवर, प्रभु लंग्स प्रभु यीशु के नाम से प्रॉपर काम करें। प्रभु यीशु के नाम से जिन्हें बहुत ज्यादा हेयर फॉल हो रहा है, हेयर फॉल होना बंद हो यीशु मसीह नासरी के नाम से। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता। प्रभु जिन्हें ट्यूमर है प्रभु, शरीर के किसी भी अंग में ट्यूमर है, उस ट्यू-, ट्यूमर को डिसॉल्व होने की आज्ञा देते हैं, कैंसर को कंप्लीटली नष्ट होने की आज्ञा देते हैं, इनके रीढ़ की हड्डी को चंगा होने की आज्ञा देते हैं, सर्वाइकल प्रॉब्लम यीशु के नाम से चला जाए। यदि शरीर के किसी भी अंग में प्रभु सिस्ट है, प्रभु सिस्ट को हम नष्ट होने की आज्ञा देते हैं। प्रभु ओवरी यीशु के नाम से चंगी हो जाए। प्रभु जिनका बार बार मिसकैरेज होता है, यीशु के नाम से इस प्रॉब्लम को हम कैंसिल करते हैं पिता। प्रभु इन बहनों को ग-, गर्भ का प्रतिफल आप दे, क्योंकि वचन कहता है गर्भ का प्रतिफल यहोवा की ओर से। ये आशीष प्रभु तूने अपनी बेटियों को दिया है। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता। Thank you Jesus. प्रभु हम नहीं जानते इस समय क्या टफ टाइम इनके जीवन में, क्या मुश्किल दौर इनके जीवन में, आप इन्हें बाहर निकालें पिता। बहुत से भाई बहन प्रभु इस बात के लिए परेशान है कि उनके घर के लोग प्रभु नशे में हैं, बुरी लतों में फंसे हैं प्रभु जी, गलत कामों में फंसे हैं पिता। यीशु के नाम से उनके जीवन के लिए छुटकारे को बोलते हैं पिता। नशे की बुरी लत से प्रभु यीशु के नाम से ये छुटकारा पाएं प्रभु। एडिक्शन से, डिप्रेशन से, अकेलेपन से प्रभु यीशु के नाम से हम कहते हैं ये बातें इन्हें छोड़कर चली जाएं प्रभु। आप इन्हें आशीषित करें प्रभु, इनका जीवन ब्लेस हो पिता परमेश्वर। जीवन के हर एक क्षेत्र में ये भाई ये बहन ब्लेस होने पाए पिता। धन्यवाद करते हैं प्रभु जी। जब इन्हें इनके मन में शांति नहीं प्रभु, परिवार में कलेश है प्रभु, खुदा तेरी शांति इनके परिवारों में चाहते हैं। जितने भी भाई बहन प्रभु आज घरों से बाहर निकलते हैं, जहां कहीं भी जाते हैं, आपकी सुरक्षा इनके लिए चाहते हैं, इनके बच्चों के लिए प्रभु तेरी प्रोटेक्शन चाहते हैं, क्योंकि हम सबके चारों ओर आप आग की सी सहरपना है। दुर्घटना से, एक्सीडेंट से, गलत कामों से, गलत लोगों से, हर प्रकार की नाश करने वाली बातें, हानि करने वाली बातों से प्रभु इन्हें, इनके परिवार और इनके बच्चों को आप बचाएं प्रभु। हम तेरे सुरक्षित हाथों में प्रभु तेरे लोगों को हिफाजत से रखते पिता, और धन्यवाद करते कि तू अपने लोगों के साथ में है। आज जितनों ने हमारे साथ मिलकर अपनी विनतियों को आपके आगे रखा, आपके सम्मुख उन बातों को रखा प्रभु, धन्यवाद कि आपने उनकी प्रार्थना सुना, उत्तर हाँ आमीन में दिया और आपने एक एक जन को आशीषित किया पिता। धन्यवाद। जितने भी भाई बहनों का आज जन्मदिन है पिता, प्रभु मैं प्रार्थना करती हूँ पिता, जिस प्रकार प्रभु वो आत्मिक उन्नति करते हैं उसी प्रकार वो सब बातों में उन्नति कर सकें। और परमेश्वर एक नया साल जब दिया है, इस पूरे साल में प्रभु एक अच्छा स्वास्थ्य दे प्रभु जी, इनके कामों में सफलता दे प्रभु जी, और प्रभु अपने दान वरदानों से अपने लोगों को भरें और तेरी नजदीकी में प्रभु तेरे लोग रहने पाए पिता। धन्यवाद करते प्यारे प्रभु। जितने लोग सेवा कार्यों में हमारे साथ शामिल होते हैं, आपके राज्य में बीज को बोते हैं पिता, आपके, अ, वीडियोस को शेयर करते हैं परमेश्वर पिता, सब प्रभु तेरे राज्य के लिए कर रहे हैं प्रभु। इन भाई बहनों को इनके जीवन में आशीष दे, जिनकी कमाई में बरकत नहीं प्रभु उनकी कमाई पर बरकत हो और वो निश्चय अपनी कमाई को खाने पाए पिता। धन्यवाद करते हैं, हर एक बात को तेरे हाथों में सौंपते हैं, यीशु के नाम से प्रार्थना मांगते हैं, सुने और ग्रहण करें। आमीन, आमीन और आमीन।